इंडस्ट्री में ऐसे कई स्टार्स रहे हैं जिन्होंने कैंसर जैसी गंभीर बीमारी से जंग जीती। इन्हीं में से एक है एक्ट्रेस लीजा रे। साल 2009 में लीजा की जिंदगी में उस वक्त भूचाल आ गया जब उन्हें पता चला कि वो बोन मैरो कैंसर से पीड़ित हैं। एक्ट्रेस की हालत ऐसी हो गई थी कि वो खुद के पैरों पर खड़ी भी नहीं हो पा रही थी। स्टेम सेल ट्रांसप्लांट की मदद से लीजा ने कैंसर से छुटकारा पाया। फिलहाल वो एक हेल्दी लाइफस्टाइल जी रही हैं। हाल ही में उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया कि कैसे उन्हें कैंसर के बारे में पता चला और उनकी हालत कैसे हो गई थी। एक्ट्रेस के मुताबिक उनके शरीर में कैंसर इतना ज्यादा बढ़ गया था कि उनकी बॉडी में रेड ब्लड सेल्स काउंट कम होने लगा था। डॉक्टर्स भी हैरान थे कि एक्ट्रेस अपने पैरों पर खड़ी कैसे है। ऑफिशियल ह्यूमंस ऑफ बॉम्बे के साथ बातचीत में लीजा रे ने कहा, मेरी बॉडी का रेड ब्लड सेल काउंट इतना कम हो गया था कि मुझे किसी भी समय कार्डियक अरेस्ट आ सकता था। ऐसा मेरे नहीं, डॉक्टर्स का उस समय कहना था। डॉक्टर्स ने मेरी सबसे पहले ब्लड टेस्ट रिपोर्ट देखी। कई महीनों से मैं थकान अपने शरीर में महसूस तो कर रही थी, लेकिन मैंने ध्यान नहीं दिया था और ना ही सोचा था कि इस तरह से मेरे साथ कुछ हो जाएगा। कुछ टेस्ट कराने के बाद डॉक्टर्स ने मुझे बताया कि मुझे बोन मैरो कैंसर है। सालों में मेरी लाइफ पहली बार थम सी गई थी। मैंने लंबी सांस ली और इसका इलाज कराने का सोचा। मैं हमेशा से ही अपनी लाइफ में काफी भागती दौड़ती रही हूँ। मेरी लाइफ का एक हिस्सा रेड कारपेट से जुड़ा रहा, लेकिन वही जब मुझे कैंसर के बारे में पता चला तो लगा कि मेरी लाइफ का दूसरा हिस्सा स्पिरिचुअल पीस मांग रहा है। एक्ट्रेस का मानना है कि उनका दोबारा जन्म हुआ। इस बारे में उन्होंने कहा, मैं हमेशा से ही बुक लिखना चाहती थी। मैं सोचती थी कि मैं इससे खुद कनेक्ट कर सकूंगी, लेकिन काम के चलते मैं कभी नहीं लिख पाई। फिर कैंसर ने मेरी पूरी जिंदगी बदल दी। मेरी जब स्टेम सेल सर्जरी हुई तो मैंने मौत को करीब से देखा। ये मेरा एक ऐसा अनुभव रहा जिसे मैं अपनी जिंदगी में कभी नहीं भुला सकती हूँ। कह सकते हैं कि सर्जरी के बाद मेरा दोबारा जन्म हुआ। मुझे याद है वो दिन जब मैंने ब्लॉग लिखना शुरू किया था। कैंसर के साथ जीकर कैसा महसूस होता है, इसके बारे में मैंने पहला आर्टिकल लिखा था। कुछ ही लोगों ने वो आर्टिकल पढ़कर मुझे सराहना दी थी। किसी तरह मुझे हिम्मत मिली थी। ट्रीटमेंट के बाद मैंने एक इवेंट में विग पहनी, लेकिन उसे पहनकर मुझे कुछ अच्छा महसूस नहीं हुआ। मैंने खुद से कहा कि मुझे ये नहीं करना, इसे हटाओ और अपनी असलियत को अपनाओ। मैं बोल्ड लुक में सामने आई, हर जगह हेडलाइंस में थी, लेकिन मेरे लिए इससे बढ़कर खुद को उसी तरह एक्सेप्ट करना था जो मेरी सच्चाई थी। एक्ट्रेस ने यह भी कहा कि छोटे बालों की वजह से उन्हें काम से निकाल दिया गया। लीजा रे ने कहा, बताऊं तो मीडिया मेरे साथ कुछ अच्छी नहीं रही। कीमोथेरेपी के बाद मैं एक ट्रैवल शो का हिस्सा बनी। उसमें मेरे बाल छोटे थे। मैंने उसे कीमो कट नाम दिया था, लेकिन चैनल ने मुझे रिप्लेस कर दिया क्योंकि उन्हें कोई लंबे बाल वाली लड़की चाहिए थी। मेरे लिए ये काफी हार्ट ब्रेकिंग रहा। 3 साल बाद जाकर मैं फिर पब्लिक में आई। चीजें बदली हुई थी।
मेरी शादी होने वाली थी। ये 3 साल मेरे लिए काफ़ी चैलेंजिंग रहे। मेरी बॉडी ने मुझे बताया कि उसे क्या चाहिए। मैंने सुना। मैं 3 हफ्ते के ट्रांसफॉर्मेशन पर गई। मैंने मेडिटेट किया, जूस पिए, स्प्राउट्स खाए और खुद को जाना। मैं अंदर से हील हुई। फिर मैंने कैंसर को मात दी। स्टेम सेल सर्जरी से भी मुझे फायदा मिला। बता दें कि साल 2012 में लीजा रे ने जैसन डेहनी से शादी की थी। शादी के एक महीने बाद ही वो दोबारा कैंसर की चपेट में आ गई थी, लेकिन उन्होंने इस बारे में अपने हस्बैंड जैसन डेहनी को नहीं बताया था। लीजा नहीं चाहती थी कि उनके पति इस बात को जानकर परेशान हो। लीजा रे की 2 बेटियां हैं और वो अपनी लाइफ में काफी खुश हैं।
Nari से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो, फेसबुक को लाइक और यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।